So very good morning guys, I hope you all are doing good. So guys, काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे एज रिलैक्सेशन को लेकर और जो इसमें कुछ ट्रेड्समैन के पद हैं उनको लेकर काफ़ी बच्चों के मन में डाउट्स आ रहे थे। तो दोस्तों आपके डाउट्स मैं आज आप कवर अप करने आ चुका हूं इस वीडियो के माध्यम से। स्क्रीन पे आप देख रहे हो दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन है असम राइफल का टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन रैली दोस्तों, ठीक है। ये बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में भी आ चुका है दोस्तों। यहाँ पे देख रहे हो, देखो मेमोरेंडम नंबर एक दो हज़ार सोलह रिक्रूटमेंट ब्रांच दो हज़ार इक्कीस बाईस छः सौ छप्पन, डेट है सोलह अगस्त को ये पब्लिश किया गया था, ठीक है। एंड दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं इसके जब फॉर्म चालू होने हैं, यहाँ पे लिख रखा है the online application server will start functioning from ग्यारह सितंबर दोस्तों, लेकिन अभी तक ढंग से चालू नहीं हुए हैं। काफी सारे बच्चों को दिक्कत आ रही है यहाँ पे। ओके सो गाइस इसके 11 सितंबर से चालू होने थे दोस्तों, लेकिन काफी सारे बच्चों को दिक्कत आ रही है, अभी भी आ रही है और कुल मिला के 1230 पद निकले हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड इसकी जो रैली जो होनी है, फिजिकल होना है या रिटर्न होना है या जो कुछ भी स्टार्ट होना है, वो एक दिसंबर से चालू होगा, जो भी होगा दोस्तों, ठीक है। एंड बच्चे पूछ रहे थे काफी ज्यादा एज की कट ऑफ को लेके कि एज कट ऑफ क्या रखा गया है। तो एक कट ऑफ रखा गया दोस्तों आपका एक अगस्त 2021 से। अगर आप एक अगस्त 2021 तक 18 साल के हो, ठीक है, या 23 साल से ज्यादा नहीं हो, तो आप एलिजिबल हो दोस्तों। बाकी पाँच साल की छूट एस सी एस टी को मिल जाती है, ओबीसी को तीन साल की मिल जाती है, जो कि आपको पता मिल ही जाती है हर बार, कोई बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और कुछ अगर मैं बताऊं इसमें कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दोस्तों, तो देखो हाइट वगैरह जो रखी गई है सभी कैंडिडेट्स के लिए एक्सेप्ट एसटी के लिए एंड कुछ हिली एरिया से बिलोंग जो करते हैं, जैसे कि ये असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, हिमाचल, मेघालय, अरुणाचल, कश्मीर, लेह लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, गढ़वाली, कुमाऊं, गो, गोरखा, डोगरा, मराठा, ये जो जितने भी कम्युनिटीज हैं दोस्तों, अगर इनमें से आप बिलोंग करते हो तो आपको हाइट चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, चेस्ट चाहिए चेस्ट चाहिए 78 और फुला के 83। और अगर आप एससी हो तो आपको, और या फिर जनरल हो या ओबीसी हो तो आपको हाइट चाहिए 170 सेंटीमीटर, चेस्ट 80 और फुलाकर 85। अगर आप एसटी हो, शेड्यूल ट्राइब हो दोस्तों, तो आपको हाइट चाहिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच, चेस्ट 76 और फुलाकर 81, ठीक है। तो ये है एज का आपका, सॉरी हाइट का क्राइटेरिया किस तरह से होगा, ठीक है। एंड दोस्तों मैं बताऊं स्पेशली यहाँ पे देख सकते हो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट फॉर नायब सूबेदार, राइफलमैन, वाटर व्हीकल, इलेक्ट्रिशियन, मसालची, वारंट अफसर, तो यहाँ पे भी सेम ही रखा गया है, यहाँ पर भी कुछ कोई फर्क नहीं है दोस्तों, ठीक है। ओके, अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं दोस्तों, प्लीज उस वीडियो उस टॉपिक को ध्यान से देखिएगा, तभी आपको कुछ समझ आएगा।
सौ रुपया फ़ीस रखा गया है दोस्तों, ठीक है। किसके लिए रखा गया है सौ रुपया फ़ीस? अगर आप एस सी एस टी हो या फिर, ठीक है, या फिर आप, आप वुमेन हो या पीडब्ल्यूडी हो। अगर आप दोस्तों आप देख रहे हो स्क्रीन पे, ये दो सौ रुपये रखा गया है उनके लिए जो ब्रिज एंड रोड पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जो कि सिर्फ ग्रुप बी की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो। और अगर आप ग्रुप सी की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं जिसमें आपका ट्रेड्समैन आता है, ठीक है, तो उसमें सौ रुपया रखा गया है, ठीक है। कोई फीस चार्ज नहीं करी जाएगी शेड्यूल कास्ट से, शेड्यूल ट्राइब से, लड़कियों से, एक्स सर्विसमैन से, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ है आपके सामने स्क्रीन पे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों स्क्रीन पे आप देख रहे हो पीएसटी कहाँ होगा आपका, दीपू में, शिलोंग में, जोरहाट में, सिलचर में या फिर लोखरा में, तेजपुर जो है। इन पाँच एरियाज में से किसी भी एरियाज में आपका पीएसटी हो सकता है। वो डिपेंड करता है कौन सा आपको एरिया दिया गया है, depending upon the availability, okay. अब मैं बात करने जा रहा हूं दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट की। तो काफी सारे ऐसे ट्रेड्स हैं, स्क्रीन पे आप देख ही रहे हो दोस्तों, ये देखिए ट्रेड ब्रिज एंड रोड, तो यहाँ पे 18 से 23 साल रखा गया है। क्लर्क के लिए 18 से 25 है, ट्रेड पर्सन असिस्टेंट में 18 से 25 है, इलेक्ट्रिकल लाइनमैन, इंजीनियर इक्विपमेंट। उसके बाद दोस्तों मैं थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करता हूँ, इंस्ट्रूमेंट रिपेयरिंग, व्हीकल मैकेनिक, जितने भी ट्रेड ट्रेडमैन के पद हैं, देखो इसके पीछे लिख रखा है ट्रेड, यहाँ पे भी लिख रखा है ट्रेड, यहाँ पे भी लिख रखा है ट्रेड, यानी कि जितने भी ट्रेड के पद हैं जिनके ऊपर ट्रेड लिख रखा है उन सब में 18 से 23 साल रखी गई है एज लिमिट। और अगर आप एस सी एस टी तो पाँच साल की छूट और ओबीसी हो तो तीन साल की छूट यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से होता है, ओके। एंड मैं बात करता हूँ अभी स्टेट वाइज कितनी वैकेंसी रखी गई है। तो अगर आप अंडमान निकोबार से हो तो हवलदार की सिर्फ एक वैकेंसी है जनरल कोटा के लिए। अगर आप आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हो, ठीक है, आंध्र प्रदेश से बिलोंग करती हो तो चौसठ वैकेंसी रखी गई है आंध्र प्रदेश के लिए अलग अलग ट्रेड के अकॉर्डिंग दोस्तों। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप अपने ट्रेड के अकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हो। अरुणाचल प्रदेश में 41 वैकेंसी निकली हुई है, ओके। अब मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन करता हूँ नीचे, यहाँ देखिए असम में 47 वैकेंसीज हैं और हरियाणा में 12 वैकेंसी है, हिमाचल में चार वैकेंसी हैं। काफ़ी कम वैकेंसी दे रखी है हमको, पता नहीं हमसे क्या दिक्कत है। एंड उसके बाद दोस्तों आप देख रहे हो स्क्रीन पे बिहार में 91 वैकेंसी है, ठीक है। उसके बाद चंडीगढ़ में एक वैकेंसी है, छत्तीसगढ़ में कुल मिला के तैंतीस वैकेंसी है, दादर नगर हवेली में एक वैकेंसी है, दिल्ली में आठ वैकेंसी है, दमन एंड दीव में दो वैकेंसी है, गोवा में दो है, गुजरात में आपकी कुल मिला के यहाँ पे अगर मैं इसको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करूँ तो यहाँ पे 48 वैकेंसी है। एंड जम्मू कश्मीर में 21 वैकेंसी है, झारखंड में आपके 51 है, कर्नाटका में 42 है, केरला में 34 है, ठीक है। और लक्षद्वीप में दो वैकेंसी है, ठीक है।
मध्य प्रदेश में बयालीस हैं, महाराष्ट्र में इकसठ हैं, मणिपुर में चौहत्तर वैकेंसी है, मेघालय में सात है, मिजोरम में आपके, मिजोरम में स्क्रॉल डाउन करता हूँ गाइस, इनका तो नोटिफिकेशन रखने का ढंग बड़ा अजीब है। मिजोरम में पचहत्तर वैकेंसी, नागालैंड में दोस्तों 105 सबसे ज़्यादा नागालैंड में वैकेंसी रखी गई है 105। उड़ीसा में बयालीस वैकेंसी है, पुदुचेरी में तीन है, पंजाब में सत्रह वैकेंसी, राजस्थान में पैंतीस वैकेंसी है, सिक्किम में दो वैकेंसी है और तमिलनाडु में 54 वैकेंसी है, तेलंगाना में 48 वैकेंसीज हैं, त्रिपुरा में सात हैं, यूपी में अठानवे हैं, उत्तराखंड में पाँच हैं एंड वेस्ट बंगाल में पचास वैकेंसी रखी गई यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने आपको बता दिया स्टेट वाइज क्या category wise and state wise कितनी वैकेंसी बांटी गई है अलग अलग प्रकार के पोस्ट के अकॉर्डिंग दोस्तों। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है आपकी नागालैंड में, यूपी में, बिहार में और उड़ीसा में हो गया आपका, ठीक है, एमपी हो गया, गुजरात हो गया एंड झारखंड हो गया, है ना, असम हो गया, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा वैकेंसी इन ट्रेड्स में, इन स्टेट्स में निकली हुई है दोस्तों। एज लिमिट मैंने आपको बता दिया, फिजिकल कब होना है आपको मैंने वो बता दिया। अब दोस्तों बात करते हैं कि फिजिकल में कितनी दौड़ होने वाली है। अगर आप मेल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो पाँच किलोमीटर की दौड़ आपको चौबीस मिनट में पूरी करनी है और अगर आप फीमेल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो सोलह सौ मीटर की दौड़ आपको साढ़े आठ मिनट के अंदर पूरी करनी है। अगर आप लद्दाखी हो तो आपको मेल कैंडिडेट्स अगर जो लद्दाख में रहते हैं, जो लद्दाख के निवासी हैं, मेल कैंडिडेट्स को 1600 मीटर की दौड़ साढ़े छः मिनट में पूरी करनी है और फीमेल को 800 मीटर की दौड़ चार मिनट में पूरी करनी है, ठीक है। तो I hope so आपको ये समझ आ गया होगा, AGE CRITERIA समझ आ गया होगा। डिस्ट्रीब्यूशन कर दिए यहाँ पे स्टेट वाइज वैकेंसीज कितनी है। मेरे, मेरी स्टेट के लिए चार वैकेंसी है जो कि एक्सपेक्टेड ही है, इतनी ही आती हैं, पता नहीं क्या दिक्कत है। एंड फिजिकल कब होना है, एक दिसंबर से चालू हो जाएगा। फीस कितनी रहने वाली है, दो सौ रुपये फीस रहने वाली है ट्रेडमैन के पद के लिए और टेक्निकल के पद के लिए सौ रुपये फीस रहेगी दोस्तों। S C S T P W D ex serviceman woman के लिए कोई भी फीस नहीं है। हाइट कितनी रहने वाली है, एज कितनी रहने वाली है, चेस्ट कितनी होनी है, क्या क्या प्रावधान है इसका करने का, ऑनलाइन फॉर्म कब से चालू होने हैं, वैसे हो चुके हैं दोस्तों लेकिन अभी ढंग से चल नहीं रहे हैं। तो दोस्तों ये था कैटेगरी, काफ़ी सारे आपके डाउट्स आ रहे थे दोस्तों इन चीज़ के बारे में। I hope so आपको मैंने डाउट आपके कवर अप कर दिए होंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय हिंद, जय भारत गाइस।